जम्मू कश्मीर के Assembly elections के रिजल्ट्स का आज चौथा दिन है, लेकिन खबरें डिफरेंट आ रही है। लेकिन इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कि BJP को Inderwal कॉन्स्टिट्यूएंसी में कहां पर चूक हुई। जी हाँ, BJP के जो Inderwal के लीडर्स और वर्करान जो है वो पार्टी से नाराज़ है और उनका ये मानना है कि तारिक हुसैन कीन जो BJP के कैंडिडेट थे Inderwal से, उनको उस तरह की सपोर्ट नहीं मिली जो सपोर्ट शगुन परिहार को किश्तवाड़ कॉन्स्टिट्यूएंसी से और सुनील कुमार शर्मा को पाडर कॉन्स्टिट्यूएंसी से मिली। हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह का इलेक्शन था एमपी का, और इस इलेक्शन में BJP को कहां पर मात लगी, कैसे तारिक हुसैन कीन हारे, हम आपको थोड़े से आंकड़े बताएंगे। और अगर जो BJP ने परफॉर्मेंस की थी Parliament इलेक्शन में Marwah, Mughal Maidan, Chatroo और जो ठाकराई ब्लॉक का जो एरिया है Mughal Maidan कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वहां पर वो परफॉर्मेंस क्यों नहीं BJP इस इलेक्शन में दोहरा पाई, उसके लिए क्या रीजंस हैं वो हम तो बता नहीं सकते। लेकिन इसमें जो पार्टी के वर्करान्स हैं उनका इल्ज़ाम है कि पार्टी leadership की तरफ से और यहाँ के लोकल leadership की तरफ से उनको कोई सपोर्ट नहीं मिली। मैं बता दूं आ, मैं बता दूं आपको कि जो तारिक हुसैन कीन के जो लोग हैं जो उसके साथ जुड़े हुए हैं, उन्होंने जो सोशल मीडिया पर मैसेजेस डाले हैं, उनका ये मानना है कि वो लिख रहे हैं कि पार्टी की तरफ से सपोर्ट नहीं मिली सुनील शर्मा साहब के लिए। ऑनरेबल अमित शाह साहब खुद पाडर के के पाडर पहुंचे और कीन साहब के लिए कोई भी नहीं पहुंचा। अमित शाह साहब किश्तवाड़ की बहन सिस्टर शगुन जी के लिए और पाडर के लिए सुनील शर्मा जी के लिए, कीन साहब के लिए रजनी सेठी आई आई थी दो दिन, उसको कोई जानता ही नहीं था। रजनी सेठी जो BJP की स्पोक्स पर्सन है उसको कब बोल रहे हैं और ये भी बोल रहे हैं कि पार्टी की सपोर्ट नहीं मिली सुनील साहब को। जिस तरह से मैंने बताया आपको कि इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि अमित शाह जी, प्रधानमंत्री जी डोडा गए, अमित शाह जी पाडर गए, उसके अलावा आप अमित शाह जी ने किश्तवाड़ में भी एक बहुत बड़ा जलसा किया। उसके अलावा BJP के कई लीडर्स डिफरेंट पॉलिटिकल जो कैंडिडेट्स है पा, पार्टी के उनके लिए आए, अनुराग ठाकुर आए, डॉक्टर जितेंद्र सिंह आए, सब लोग आए। लेकिन जो तारक हुसैन कीन है उसके लिए सिर्फ जो है वो डॉक्टर जितेंद्र सिंह साहब ही आए थे शायद Mughal Maidan में। लेकिन जो पार्टी के जो लोग हैं जो तारक कीन से जुड़े हुए हैं उन्होंने कई सवालात जो है वो इस इलेक्शन के बाद खड़े किए हैं और सवाल करना भी जायज़ है। मैं बता दूं कि अगर हम बात करें एमपी इलेक्शन में डॉक्टर जितेंद्र साहब को जो हमारे एमओएस हैं उनको Marwah और Warwan से 2212 वोट मिले थे। 2212 वोट डॉक्टर जितेंद्र सिंह को Marwah से मिले थे, जबकि तारक हुसैन कीन को Marwah और Warwan दोनों जगह से मिलाकर सिर्फ आठ सौ सड़सठ वोट मिला है। आठ सौ सड़सठ वोट मीन्स कि तेरह सौ पैंतालीस वोटों का जो है वो BJP को Marwah में नुकसान उठाना पड़ा Parliament election से लेकर Assembly election तक। अगर हम बात करें Chatroo, Mughal Maidan और Keshwan की, जो Keshwan ठाकराई ब्लॉक का हिस्सा है, लेकिन ये Inderwal कॉन्स्टिट्यूएंसी में इसके वोट डाले हैं डिलिमिटेशन में। डॉक्टर जितेंद्र सिंह को यहाँ से एक बहुत बड़ा वोट मिला था जो इकसठ सौ पचहत्तर है, यानी कि 6175 वोट्स जो है वो डॉक्टर जितेंद्र सिंह को मिले हैं Chatroo, Mughal Maidan, Keshwan से, जबकि तारक हुसैन कीन को सिर्फ और सिर्फ तीन हजार छत्तीस वोट मिले हैं, यानी कि इकतीस सौ उनतालीस वोट मिले हैं। तारक हुसैन कीन को जो नुकसान हुआ है वो इकतीस सौ उनतालीस वोट्स का हुआ है। और अगर हम देखें जो बैलेट वोट है वो डॉक्टर जितेंद्र सिंह को 606 मिले थे, जबकि तारक छह सौ, छह सौ मिले थे। बैलेट वोट जो है वो तारक हुसैन जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह है उनको Parliament election में छह सौ, छह सौ मिले थे, जबकि तारक हुसैन कीन को सिर्फ 270 बैलेट वोट मिले हैं, यानी कि 330 वोटों का यहाँ पर खसारा हुआ है। और अगर देखा जाए ये तीनों जगहों पर मिलाकर अड़तालीस सौ चौदह वोट्स का नुकसान हुआ है BJP को, यानी कि अड़तालीस सौ चौदह वोट जो है वो तारक हुसैन कीन के फेवर में Marwah, Warwan, Mughal Maidan, Chatroo, Keshwan में जो है वो कास्ट नहीं हुए और साथ में जो एम्प्लॉइज का बैलेट वोट है वो भी तारक हुसैन कीन के हक में नहीं आया। लेकिन अलबत्ता अगर तारक हुसैन कीन को इस इलेक्शन में कहीं से साथ मिला है वो बोंजवा से मिला है, जहां पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह को बत्तीस सौ चौरासी वोट मिला है।
जबकि तारक हुसैन कीन को इस बार तिरवंजा सौ सतहत्तर वोट जो है बोंजवा ब्लॉक से मिला है। बोंजवा ब्लॉक से तिरवंजा सौ सतहत्तर वोट का मतलब है तारक हुसैन कीन को दो हजार तिरानवे वोट जो है वो ज़्यादा मिले हैं। यानी कि ये जो परफॉर्मेंस तारक हुसैन कीन की रही, क्योंकि बोंजवा के लोगों को पता था कि तारक हुसैन कीन जो है वो लोकल है, यानी कि जिस तरह से शेख ज़फरुल्लाह Marwah के लोकल थे और जो एमएलए Inderwal अब प्यारेलाल शर्मा है वो Chatroo और Mughal Maidan से और Keshwan से लोकल थे, इसलिए वहाँ पर उनको ज़्यादा वोट मिला। इसी तरह से तारक हुसैन कीन को भी जो है वो बोंजवा से तिरवंजा सौ सतहत्तर वोट मिला, जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह के इलेक्शन के मुकाबले में दो हज़ार तिरानवे जो है ज़्यादा है। और अगर हम देखें जो तारक हुसैन कीन को जो वोट मिला है इस इलेक्शन में नौ हज़ार पाँच सौ पचास वोट जो मिले हैं, अगर उसको जो अड़तालीस सौ चौदह वोट्स का टोटल खसारा हुआ है यहाँ पर जो तारक हुसैन कीन है उसमें जो है वो फिर ये वोट जो है वो तेरह हज़ार प्लस जाता है और तारक हुसैन कीन जो है वो जीत सकते थे ये इलेक्शन। यानी कि अगर हम आ, आ, बात करें जो तारक हुसैन कीन है वो इलेक्शन जीत सकते थे अगर उसको पार्टी की सपोर्ट जो है वो मिली होती और जो आ, आ, पार्टी के जो लीडर्स हैं अगर वो Marwah में कैंपेनिंग के लिए गए थे, जिस तरह से शेख ज़फरुल्लाह के लिए इमरान प्रतापगढ़ी गए, अगर उस तरह से Marwah में भी जो BJP के कोई टॉप लीडर गए होते या Chatroo में कोई जलसा किया होता या बोंजवा में कोई जलसा किया होता, शायद एक अच्छी वेव जो है वो तारक हुसैन कीन के हक में बनती। लेकिन अभी जो ये नताइज आ रहे हैं और जो मैंने आपको फिगर्स बताई, इसके बाद जो तारक हुसैन कीन के सपोर्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं पार्टी leadership पर एक तरह से सवाल उठा रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि पार्टी leadership की वजह से तारक हुसैन कीन हारे, उन्होंने सिर्फ उसको एज ए कैंडिडेट खड़ा किया जबकि उसको किसी तरह की सपोर्ट नहीं मिली और ये जो आ, उसको वोट मिले हैं वो उसको अपने बलबूते पे मिले हैं और बेशक उसको पार्टी का सिंबल था, लेकिन यहाँ पर फिर से पार्टी का इल्ज़ाम है कि जो BJP के वोट है, जो पार्टी लीडर के जो है इल्ज़ाम है कि कहीं ना कहीं BJP का वोट जो है उसको जानबूझकर किसी कैंडिडेट के लिए डाइवर्ट किया गया ताकि जो तारक हुसैन कीन है वो हारे। और जो तारक हुसैन कीन के जो वर्कर्स हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि पार्टी इसकी इंक्वायरी करे कि जो तारक हुसैन कीन की हार हुई है Inderwal कॉन्स्टिट्यूएंसी से, उसके रीजंस क्या निकले हैं और उसमें कौन मुलव्विस है, किन वजूहात से ये इलेक्शन हारा। और उनका ये कहना है कि ये तारक हुसैन कीन की अकेली हार नहीं है, ये उन सब की हार है, ये पार्टी की हार है और पार्टी leadership को इसमें इंक्वायरी करने की ज़रूरत है, हाई लेवल इंक्वायरी करने की ज़रूरत है, और इसमें यह देखने की ज़रूरत है कि किन लोगों ने यहाँ पर एंटी पार्टी काम किया और किन लोगों ने पार्टी का जो वोट है वो दूसरे कैंडिडेट्स के लिए डाइवर्ट कराया, जबकि उनका अपना कैंडिडेट जो जीत के लिए उठा था और जीत की कगार पर था, सिर्फ इसलिए वो हारा कि जो Marwah, Warwan, Chatroo, Mughal Maidan और Keshwan में जो पार्टी का वोट था, जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह के लिए वोट दिया था वहां पर जो पार्टी के लोग हैं और लोगों ने, वो इस बार तारिक हुसैन कीन को नहीं मिला, जो कि अड़तालीस सौ चौदह का डेफिसिट है। यानी कि तारिक हुसैन कीन के जो सपोर्टर्स है और जो उसके वर्कर्स है उनका कहना था कि जब आ, आ, Parliament election में वोट कम आए, आ, उनको ये लगा था कि पार्टी और वहां पर जो है वो मेहनत करेगी और Marwah, Warwan, Chatroo, Mughal Maidan और Keshwan से और वोट लेके आएंगे ताकि उनकी सीट जो है वो ये रहेगी। इसको देखकर हम आपको ये भी बताएंगे कि आपने नेशनल स्पोक्स पर्सन जो BJP के चीफ थे, उन्होंने एग्जिट पोल के वक्त इंटरव्यूज में ये बताया था, काउंटिंग से पहले भी ये बताया था कि वो पुरउम्मीद है कि Inderwal की सीट जो है इस बार उनको मिलेगी। वो सिर्फ इसी आंकड़ों पर बेस्ड थी जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह के इलेक्शन के वक्त लिए गए थे और साथ में ये देखा जा रहा था कि तारिक हुसैन कीन बोंजवा से लोकल है, इसलिए वहां से उनको ज्यादा पुश मिलेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तारिक हुसैन कीन ने बोंजवा से अच्छे वोट लिए, जबकि जो पार्टी का काडर और जो वर्कर था, बाकी जो एरियाज हैं और Marwah में, Warwan में, Chatroo, Mughal Maidan में, Keshwan में, उसने उस तरह से काम नहीं किया जिस तरह से उन्होंने डॉक्टर जितेंद्र सिंह के इलेक्शन के वक्त किया था, जिस पर जाहिर सी तौर सी बात है तारिक हुसैन कीन को भी जो है वो नाराजगी होगी, लेकिन क्योंकि वो ये नाराजगी जता नहीं पा रहे हैं इस वक्त, लेकिन उनके वर्कर्स ओपनली जो है वो तारिक हुसैन कीन फैन क्लब जो कि एक उनका व्हाट्सएप ग्रुप है और जो उसके की वर्कर्स हैं वो इस चीज़ को वहां पर जो है वो डिस्कस कर रहे हैं कि उनके हारने की वजह किश्तवाड़ की पार्टी की leadership है और उसमें और भी लोगों को जो है वो कसूरवार ठहराया है, जिन लोगों ने अभी यूनियन टेरिटरी लेवल पर या सेंट्रल लेवल पर तारिक हुसैन कीन को यहाँ पर मदद नहीं की और उसकी मदद के लिए कोई भी सेंटर से ना मिनिस्टर आए और ना टॉप लेवल लीडर्स आए। हमारी इलेक्शन की खबरों पर और भी आगे नज़र रहेगी। किश्तवाड़ के भी हम आंकड़े जमा कर रहे हैं, हम किश्तवाड़ के भी बारे में भी बताएंगे कि किस तरह से यहाँ पर BJP की जीत जो है वो अश्योर्ड हुई। आप सबका सुनने के लिए और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।